हमारी मेहनत को सफल कीजिए, Market Guru को सब्सक्राइब कीजिए, हमारी मोटिवेशन के लिए हमें लाइक दीजिए और आपको आने वाले समय में ऐसे ही वीडियो मिलते रहे इसलिए नोटिफिकेशन बेल को दबा दें, जिससे आपका पैसा बढ़ता रहे और इसे अलग अलग प्लेटफॉर्म पे शेयर करना ना भूलें, जिससे औरों का भी फ़ायदा हो सके। थैंक्स.
नमस्कार, मेरा नाम है राकेश सिंह और आप देख रहे हैं Market Guru. मैं इस वीडियो में फिर से Alembic Pharmaceutical के रिजल्ट लेकर हाजिर हूं और जो रिजल्ट है वो काफी ज्यादा अच्छे थे। और इस, इस कंपनी को मैंने पिछले क्वार्टर में भी रिव्यू किया था और मैंने टारगेट बताए थे, उसमें, उसमें ऑलमोस्ट आधे टारगेट्स आ चुके हैं और इस कंपनी को मैं फिर से अपग्रेड कर रहा हूं एक नए टारगेट के लिए। तो वो टारगेट कौन-कौन से हैं, तो इस, उसे जानने के लिए इस वीडियो को जरूर देखें। मैं इस कंपनी पे काफी ज्यादा बुलिश हूं। इस वीडियो में मैं इसके रिजल्ट कैसे हैं और मेरे नए टारगेट्स क्या हैं इस कंपनी को लेकर वो बताऊंगा। तो, तो वीडियो को ज्यादा से ज्यादा लोगों तक शेयर करें। और मैं कहना चाहूंगा कि अगर आपको इस शेयर में निवेश करना है तो लॉन्ग टर्म की सोचें। ये शेयर जो है आपको लॉन्ग टर्म में बहुत ज्यादा मुनाफा देगा। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। तो सबसे पहली बात, जो रिजल्ट आए, कंपनी जो सेल्स क्लॉक किया है जून 2020 में, वो है तेरह सौ, thirteen hundred and forty one crore का। मैं आपको कहना चाहूंगा कि जो सेल्स क्लॉक किया है कंपनी ने वो 1341 करोड़ का क्लॉक किया है। जो पिछले, पिछले क्वार्टर में जो था वो 1207 करोड़ का था। जो क्वार्टर एंड क्वार्टर जो कंपनी का सेल्स में ग्रोथ है वो 11.11% है, जो मुझे काफी डिसेंट माना जाएगा। क्यों? क्योंकि ये, ये जो है corona virus, virus driven, driven quarter था, जिसमें ये कंपनी ने 11.11% क्वार्टर एंड क्वार्टर ग्रोथ किया है, जो काफी अच्छी मानी जाएगी। पर इस कंपनी, इस कंपनी के रिजल्ट की सबसे बेहतरीन बात यह है कि कंपनी ने जो जून 2019 में सेल्स की थी वो करी थी 949 करोड़ की। अगर मैं ईयर ऑन ईयर ग्रोथ की बात करूं तो कंपनी ने जो सेल्स ग्रोथ क्लॉक की है वो 41% है, जो काफी अच्छी मानी जाएगी। इस रिजल्ट में एक चीज और बहुत अच्छी दिखाई दी, जो कंपनी के ओपीएम है, ऑपरेटिंग प्रॉफिट मार्जिन, वो पहले पिछले, पिछले क्वार्टर में 24% पे थे और जून 2019 के क्वार्टर में इसके 24% के ही ऑपरेटिंग प्रॉफिट मार्जिन था, जो बढ़कर अब 30% हो गया इस क्वार्टर में, जो मुझे काफी अच्छी बात लगी। मुझे लगता है इसी के दम पे आने वाले समय में ये शेयर जो है काफी अच्छा रिजल्ट ऐसे ही क्लॉक कर सकता है। और एक चीज इस कंपनी की जो बहुत अच्छी थी इस क्वार्टर में, वो इसके नेट प्रॉफिट थी। नेट प्रॉफिट जो इस क्वार्टर में कंपनी ने क्लॉक किए हैं वो 301 करोड़ के किए हैं, जो पिछले क्वार्टर में 225 करोड़ का था। जो क्वार्टर एंड क्वार्टर इंक्रीज है नेट प्रॉफिट में वो 33.7 परसेंट का है, जो मुझे काफी अच्छा लग रहा है, क्योंकि ये जो क्वार्टर थे दोनों के दोनों, उनमें से ये जो क्वार्टर वन एफ वाई ट्वेंटी का जो था ये सबसे ज़्यादा इसमें कोविड की वजह से जो थी अड़चने आई थी। पर अगर मैं इसी के नेट प्रॉफिट को अगर मैं तुलना करूं पिछले साल के जून क्वार्टर से, तो वो पिछले साल जून क्वार्टर में जो कंपनी ने प्रॉफिट क्लॉक किया था वो 124 करोड़ का किया था, और इस क्वार्टर में जैसे कि आपको पता है 301 करोड़ जो कंपनी ने इंक्रीज हुआ है, कंपनी के जो प्रॉफिट में इंक्रीज हुआ है वो इंक्रीज हुआ है 142 परसेंट का इंक्रीज हुआ है, जो काफी अच्छा माना जाएगा। और जैसे कि मैं आपको बताता हूं कि ये रिजल्ट का इंपैक्ट इस शेयर में आने वाले दिनों में कैसे दिखाई दे सकता है, इसके टेक्निकल लेवल्स, इसके टारगेट्स और ये टारगेट्स कहां तक जा चुके हैं, मेरे टारगेट्स इस वीडियो में कहां तक हैं, तो चलिए इसके टेक्निकल टारगेट्स जान लेते हैं। तो अगर मैं आपसे बात करूं तो अगर आप कल इसमें ट्रेड बनाना चाहते हैं तो आप इसमें बाय कीजिए 1018 के ऊपर। मैं आपको बोलना चाहूंगा कि आप 1080, 1018 के ऊपर इसमें बाय कीजिए, इसमें स्टॉप लॉस लगाइए 968 का, याद रखिएगा 968 का आप इसमें स्टॉप लॉस लगाइए। ऊपर में ये शेयर आपको 1040, 1047, 1075, 1104 तक के टारगेट्स आने वाले 15 से 30 दिन के अंदर दिखा सकता है। मैं आपको कहना चाहूंगा कि 15 से 30 दिन में ये कंपनी जो है, ये जो है इस कंपनी में ये टारगेट्स आते हुए दिखाई दे सकते हैं। पर जैसे कि मैं आपको कहता हूं कि आप इसमें ज्यादा से ज्यादा लॉन्ग टर्म में रहिए। ये कंपनी जो है आपको मल्टी ईयर मल्टी बैगर शेयरों में एक शेयर है। ये शेयर आपको हर 2 साल में 3 साल में डबल होता हुआ दिखाई देगा। तो मैं अपने हर दर्शक से कहना चाहूंगा जिनका जो लॉन्ग टर्म के लिए निवेश करना चाहते हैं तो उन्हें कौन-कौन से लेवल पर ध्यान देना है। तो मैं आपको कहना चाहूंगा कि अगर आप लॉन्ग टर्म के लिए हैं तो इसका जो लॉन्ग टर्म स्टॉप लॉस होगा वो होगा 896 का। 896 का आपको स्टॉप लॉस लगाना है। अगर 896 टूटता है तो नीचे में आपको इस शेयर को जरूर एक्यूमुलेट करना है और वो लेवल्स हैं 823, 810, 779, 707 और 620। जब भी, भी आपको मौका मिले ये शेयर गिरता है तो आपको इस शेयर को जरूर खरीदना है। You have to buy this share in every fall. और अगर आपको नीचे में मिलता है तो ये शेयर आने वाले दिनों में कौन से टारगेट्स मैं देख रहा हूं, तो मैं देख रहा हूं आने वाले दिनों में ये शेयर जो टारगेट दिखा सकता है वो दिखा सकता है। सबसे पहला टारगेट 1084 का टारगेट, अगर उसको सस्टेन करता है तो ये शेयर 1188 का टारगेट, उसके बाद उसको सस्टेन करता है तो 1296 का टारगेट, उसके बाद 1346 का टारगेट और उसके बाद 1500 और 1600 तक के टारगेट्स 12 से 15 महीने में ये शेयर आपको दिखा सकता है। ये शेयर 12 से 15 महीने में आपको 1600 तक के टारगेट्स दिखा सकता है। मैं आपको कहना चाहूंगा इस शेयर में अगर आप एक अगले एक साल के लिए निवेशित होते रहते हैं तो ये शेयर आपको 1600 तक के टारगेट्स दिखा सकता है। पर इस शेयर का मेरा अगले 24 महीने का जो टारगेट होगा वो होगा 2000 रुपए। इस शेयर पर मेरा 24 महीने का जो टारगेट होगा वो 2000 रुपए का होगा। और मैं आप सभी से कहना चाहूंगा ऐसे शेयर्स जो कंसिस्टेंट प्रॉफिट दिखाते हैं उसमें आप जरूर निवेश कीजिए। आप अगर आप ज्यादा पैसे नहीं लगा सकते तो मैं आपको कहना चाहूंगा कि महीने महीने 1000 रुपए इस शेयर में एसआईपी के फॉर्म में डाल दीजिए। मैं आपको बोलता हूं कि अगले 5 सालों में जितना अच्छा रिटर्न फार्मा सेक्टर्स किस देगा किसी भी सेक्टर के मुताबिक कंपैरिजन में सबसे ज्यादा जो रिटर्न देने वाला जो सेक्टर होगा वो फार्मा सेक्टर होगा। तो मैं अपने हर दर्शक से कहना चाहूंगा आप निवेश जरूर कीजिए स्टॉक मार्केट में और लॉन्ग टर्म का सोचिए। अगर आप लॉन्ग टर्म का सोचते हैं तो मेरा मानना है कि शेयर मार्केट आपको बहुत अच्छी तरह से रिवॉर्ड करेगा। अगर आपको Alembic Pharmaceutical से जुड़ी जानकारी अच्छी लगी तो मेरे चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर दीजिएगा, लाइक कर दीजिएगा, नोटिफिकेशन के बटन को दबा दीजिएगा, क्योंकि समय समय पर मैं ऐसी जानकारियां जो आने वाले समय में आपको बहुत मुनाफा दे सके वो लाता रहता हूं। तो आज के लिए बस इतना ही, बाय।